जब हम रूम के अंदर flooring लगवाते हैं तो रूम का लुक अच्छा दिखाई देना शुरू हो जाता है। अब इस flooring में भी बहुत सारे टाइप्स आते हैं, जैसे कि हम रेगुलरली tile तो इस्तेमाल करते हैं, कुछ कमर्शियल जगह पर कंक्रीट flooring का भी इस्तेमाल किया जाता है, कुछ जगह पर स्टोन का इस्तेमाल किया जाता है, तो कुछ जगह पर वुडन flooring का भी इस्तेमाल किया जाता है। पर इनमें से एक flooring आ जाती है जिसका कॉस्ट सबसे कम होता है, Vinyl flooring या फिर जिसे PVC flooring भी कहा जाता है। आम भाषा में इसे carpet flooring भी कहा जाता है और ये दो फॉर्मेट में आपको मार्केट में मिलती है, एक रोल फॉर्मेट होता है और दूसरा tile फॉर्मेट होता है। तो अगर आप अपने घर के अंदर carpet flooring लगवाने के बारे में सोच रहे हो तो आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि आखिर carpet flooring के क्या एडवांटेज है और क्या डिसएडवांटेज है, किस जगह पर इसे लगवाना सही होगा और कौन सी जगह पर इसे लगवाना गलत होगा। तो Vinyl flooring लगवाने से पहले इस वीडियो को देखना जरूरी है, जिससे कि आप एकदम सटीक और सही निर्णय ले सको। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले जानेंगे कि Vinyl flooring के क्या एडवांटेज है और उसके बाद हम ये जानेंगे कि Vinyl flooring लगवाने के क्या डिसएडवांटेज है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एडवांटेज के बारे में। तो यहाँ पर पहला एडवांटेज आ जाता है जो कि है इंस्टॉलेशन। ये जो PVC vinyl flooring होती है इसे लगवाने के लिए आपको ज्यादा वक्त नहीं लगता है, ये बहुत ही इजी टू इंस्टॉल होती है। लगभग 600 से लेके 800 स्क्वायर फीट तक Vinyl flooring एक दिन के अंदर दो लोग आपको लगवा के दे सकते हैं। एसआर यानी कि सिंथेटिक रबर का इस्तेमाल करते हुए आपका जो सरफेस है उसके ऊपर सिर्फ इसे चिपकाना होता है। बाकी चीजों का भी ध्यान देना पड़ता है, जैसे कि बबल छूटने नहीं चाहिए, उसके बाद में ज्वाइंट के तरफ भी ध्यान देना होता है। Vinyl flooring का सबसे बड़ा अगर कोई एडवांटेज है तो वो है कॉस्ट। बाकी flooring की तुलना में इसे लगवाने का खर्च बहुत ही कम होता है, इसीलिए ज्यादातर लोग इसे पसंद करते हैं। एवरेज कॉस्ट अगर हम मान के चले तो 20 रुपए से लेके 30 रुपए पर स्क्वायर फीट तक Vinyl flooring लगवाने के लिए आपको खर्च आ सकता है। अब इससे कॉस्ट थोड़ा सा ज्यादा भी हो सकता है अगर आप महंगे और ब्रांडेड मटेरियल की तरफ जाते हो, पर रेगुलर जो कॉस्ट है वो 20 से लेके 30 रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चल रहा है। अब ये जो कॉस्ट है इसमें मटेरियल और लेबर दोनों ही चीजों को ऐड किया गया है, इसी वजह से इसका कॉस्ट जो है वो बहुत ही अफोर्डेबल हो जाता है। अब एग्जांपल के लिए हम अगर tile से कंपेयर करते हैं तो PVC vinyl flooring अगर आप 10 बाय 10 के रूम में लगवाते हो तो आपको पैंतीस सौ रुपए तक खर्च आ सकता है। वहीं पर 10 बाय 10 के रूम में जब आप tile लगवाते हो तो आपको वहां पर 12,000 से लेके 14,000 रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये कॉस्ट ज्यादा भी हो सकता है अगर आप ज्यादा महंगी tile लेते हो ऐसे समय में, पर यहां पर आप क्लियरली देख सकते हो कि टाइलिंग से इसका खर्च बहुत ही कम है। अगला एडवांटेज आ जाता है जो कि है डिजाइन के रिलेटेड। तो carpet flooring में आपको बहुत सारी टाइप की डिजाइन अवेलेबल होती है जिनको आप अपने चॉइस के अनुसार लगवा सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट एडवांटेज आ जाता है जो कि है स्टेन रेजिस्टेंट। अगर इसके ऊपर कोई दाग धब्बे छूट जाते हैं तो आप उसे आसानी से क्लीन कर सकते हो, तो ये भी इसका एक एडवांटेज आ जाता है। नेक्स्ट एडवांटेज आ जाता है जो कि है टेम्परेचर। जैसे कि आपको पता होगा flooring ठंड के दिनों में बहुत ही ठंडी हो जाती है, खास करके मार्बल वाली जो flooring होती है वहां पर बहुत ही ठंड महसूस होती है। तो ऐसी टेम्परेचर की दिक्कत आपको Vinyl flooring के साथ नहीं होती है। यहाँ पर टेम्परेचर में ज्यादा चेंजेस नहीं होते हैं, यानी कि ये गर्मी के मौसम में ज्यादा गर्म नहीं होती है और ठंड के मौसम में भी ये ज्यादा ठंडी नहीं होती है। नेक्स्ट एडवांटेज आ जाता है कि ये बाकी flooring की तुलना में थोड़ी सी सॉफ्ट होती है तो इसीलिए आपको थोड़ा सा कंफर्टेबल महसूस होता है। जैसे कि आपको पता होगा, बाकी flooring जो होती है, जैसे कि tile या फिर मार्बल या फिर ग्रेनाइट, ऐसी flooring जो होती है जरा हार्ड होती है। अब सॉफ्ट होने के कारण यहाँ पर और एक एडवांटेज आ जाता है जो कि है साउंड इंसुलेशन। कारपेट जो होते हैं वो साउंड को अच्छे से एब्जॉर्ब करते हैं और नॉइज को भी अच्छे से रिड्यूस करते हैं। अब ये तो हो गई सब अच्छी बात है, पर carpet flooring लगवाने से पहले उसके डिसएडवांटेज के बारे में जानना जरूरी है, जिससे कि आप प्रॉपर डिसीजन ले सको। तो यहाँ पर सबसे पहला डिसएडवांटेज आ जाता है PVC vinyl flooring का, वो है उसकी लाइफ। ज्यादातर घरों में जो flooring लगाई जाती है उनकी लाइफ कम से कम 20 से लेकर 25 साल तक होती है, पर वैसा carpet flooring के साथ नहीं होता है। इसकी लाइफ बहुत ही कम होती है, जो कि आप 8 से लेकर 10 साल तक कंसिडर कर सकते हो। और साथ में जैसे जैसे ये पुरानी होती जाती है वैसे ही उसका कलर जो है वो डल होने लगता है। तो ये सबसे पहला डिसएडवांटेज आ जाता है carpet flooring के साथ। अब बात करते हैं नेक्स्ट डिसएडवांटेज की। जैसा कि आपको पता होगा, हम घर के अंदर कभी-कभी हमारे सोफे या फिर कोई सामान होता है उसे यहाँ से वहां शिफ्ट करते हैं। अगर आपके यहाँ पर फर्श लगी हुई है तो उस फर्श के ऊपर सामान शिफ्ट करने की वजह से स्क्रैच आपको दिखाई दे सकते हैं, पर उस जगह पर अगर कारपेट लगा हुआ है तो ऐसा कारपेट सामान शिफ्ट करते समय फट सकता है। और इसे रिपेयर करने के लिए आपको एसआर यानी कि सिंथेटिक रबर का इस्तेमाल करना पड़ता है। और बहुत सारी जगह पर होता यह है कि उस फटे हुए कारपेट को वैसा ही छोड़ दिया जाता है, जिसकी वजह से वो आगे चल के और भी ज्यादा फट जाता है। अगला डिसएडवांटेज आ जाता है हीट के रिलेटेड। जैसा कि आपको पता होगा, Vinyl flooring को किचन में लगवाने के लिए रेकमेंड नहीं किया जाता। इसके पीछे सिंपल कारण ये होता है कि हीट की वजह से आपका Vinyl flooring जो है वो खराब हो जाता है, तो इसीलिए ज्यादा गर्म जगह पर इसे लगवाया नहीं जाता है। जहां तक बात आती है अगले डिसएडवांटेज की, तो यहाँ पर आपको स्किल्ड लेबर की आवश्यकता होती है जो कि प्रॉपर तरीके से आपके कारपेट को फिट कर सके। अगर कारीगर सही से काम नहीं करता है तो कारपेट में बबल छूट सकते हैं, फिटिंग और डिजाइन प्रॉपर तरीके से मैच नहीं हो पाएगी। और जहां पर भी आपको carpet flooring लगवानी होती है तो वहां पर आपको सपाट सरफेस चाहिए होता है। अगर उस जगह पर अंडुलेशन है यानी कि जगह ऊपर नीचे है तो ऐसी चीजें कारपेट के ऊपर से दिखाई दे सकती है। जहां तक बात आती है डायरेक्ट सनलाइट की, तो अगर आपका कारपेट धूप के संपर्क में आ जाता है तो उसका कलर जो है वो जल्दी फेड होने लगता है। तो ये कुछ डिसएडवांटेज आ जाता है carpet flooring के साथ। तो अब बात करते हैं कहां पर आपको कारपेट लगवाना सही होगा और कहां पर नहीं। देखिए दोस्तों, अगर आप घर बनवा रहे हैं तो वहां पर रेगुलर flooring लगवाना आपके लिए सही होगा। carpet flooring लोग वहां पर लगाना ज्यादा पसंद करते हैं जहां पर उनका टेम्पररी यूज होता है या फिर flooring जो है वो बहुत ही पुरानी हो चुकी है, तो उसे नया लुक देने के लिए लोग जो है कारपेट लगवाना पसंद करते हैं। और खास करके कारपेट लगवाने के लिए आपको जो सरफेस है वो एकदम सपाट चाहिए होता है, तब जाकर आप कारपेट लगा सकते हो। तो इस चीज को भी आपको कंसिडर करना जरूरी होता है। अब Vinyl flooring के एडवांटेज और डिसएडवांटेज को जानने के बाद क्या आप अपने घर के अंदर Vinyl flooring लगवाना पसंद करोगे या फिर नहीं, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।